Hello guys, welcome to Zaika and flavour. तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएंगे बिना प्याज बिना लहसुन की ये बेसन और आलू टमाटर की सब्जी। फ्रेंड्स, ये सब्जी बिना प्याज बिना लहसुन के भी बहुत टेस्टी लगती है खाने में और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है बनने के बाद। तो आप जब भी आपके घर में कोई व्रत हो, पूजा हो, और जैसे कि नवरात्रि में हम लोग lahasun pyaj नहीं खाते हैं तो उस समय आप ये सब्ज़ी बना सकते हैं। तो चलिए सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सब्ज़ी बनाने के लिए ले लीजिए आप लोग तीन मीडियम साइज़ के आलू। इनको हम चौकोर साइज़ में काट कर तैयार कर लेंगे। एक टमाटर ले लीजिए और दो से तीन चम्मच बेसन ले लीजिए। जो चम्मच आपको दिख रही है मैंने इसी चम्मच से मेज़रमेंट किया है फ्रेंड्स। तो सबसे पहले तो हम आलू को काट लेंगे चौकोर साइज़ में। तो इस तरीके से आप आलू को काट लीजिए। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और फ्रेंड्स, आप सभी को thank you video को देखने के लिए, और मेरे उन सभी फ्रेंड्स को thank you जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। फ्रेंड्स, अगर आपने नहीं किया तो आप भी कर लीजिए, क्योंकि बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपी आपके साथ मैं शेयर करती रहती हूँ, तो उनको ज़रूर देखिए आप लोग। तो देखिए यहाँ पर मैंने आलू को काट कर तैयार कर लिया है। तो चलिए अब सब्ज़ी बनाते हैं। टमाटर भी मैंने काट लिया है और हरी मिर्च भी। तो यहाँ पर मैंने गैस में कढ़ाई रख दी है। अब उसमें हम डाल देंगे दो से तीन टेबल स्पून सरसों का तेल। बस तेल गर्म हो जाएगा, इसके बाद हम डालेंगे इसमें जीरा। तो देखिए जैसे ही तेल गर्म हुआ, हमने आधा चम्मच यहाँ पर आधा छोटा चम्मच जीरा डाल दिया है सब्जी में। बस जीरा चटकने लगे, इसके बाद हम इसमें डाल देंगे आलू। आलू को फ्रेंड्स मैंने धोकर रख लिया है यहाँ पर। काटने के बाद आलू को धोना ज़रूरी हो जाता है, तो आप लोग भी आलू को धोकर ले लीजिए। तो यहाँ पर मैंने देखिए सारा आलू डाल दिया है सब्जी में। अब आलू को हम लगभग एक मिनट इसी तरह से तेल में चलाएंगे। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक। तो यहाँ मैंने लिया है एक छोटा चम्मच नमक। एक से डेढ़ छोटा चम्मच नमक डाल दीजिए आप लोग यहाँ पर। अब इन सभी चीज़ों को आलू के साथ अच्छे से मिक्स करते हुए हम चलाएंगे तो हमारे मसाले भी बहुत अच्छे से भुन जाएंगे। तो यहाँ पर आप लोग एक से दो मिनट मसालों को अच्छे से भून लीजिए आलू के साथ।
तो यहाँ देखिए मैंने दो से तीन छोटा चम्मच यहाँ पर बेसन लिया है। अब बेसन को भी हम आलू के साथ चलाते हुए मिक्स करके अच्छे से भून लेंगे। फ्रेंड्स, इस तरीके से सब्ज़ी बनाएँगे तो सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और ग्रेवी में हमारी बहुत ही गाढ़ी हो जाती है, क्योंकि बेसन में जब डालते हैं तो ग्रेवी में बहुत ही अच्छा सा Flavour आता है और उसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा हो जाता है बिना प्याज के। तो इस तरीके से सब्ज़ी ज़रूर एक बार बनाकर देखिए आप लोग। तो यहाँ पर हमें बेसन डालने के बाद लगभग दो मिनट लो फ्लेम पर चलाते हुए भून लेना है, तो हमारा बेसन बहुत ही अच्छे से भुन जाता है मसालों के साथ, आलू के साथ। तो देखिए हमारा बेसन यहाँ पर भुन चुका है। अब इसमें डाल देंगे हम हरी मिर्च और टमाटर। इस टमाटर को भी लगभग थर्टी सेकेंड हम यहाँ पर भून लेंगे। अब इसमें डाल देंगे हम पानी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने गर्म पानी करके डाला है। आप लोग चाहें तो गर्म पानी डालिए या फिर नॉर्मल पानी ही डाल दीजिए। गर्म पानी डालने से होता ये है कि सब्जी में उबाल जल्दी आता है और सब्जी हमारी बहुत जल्दी पक जाती है, इसलिए मैंने एक पानी को गर्म करके डाला है। जब भी आप लोग ग्रेवी वाली सब्जी बनाएं तो गर्म पानी ही डालें, इससे क्या होता है ना, सब्जी हमारी बहुत ही जल्दी पक जाती है। तो ये भी एक ट्रिक है सब्जी को जल्दी पकाने का, तो इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो कीजिए फ्रेंड्स आप लोग। तो देखिए पानी के साथ बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे सभी चीज़ों को। यहाँ पर चलाना बहुत ज़रूरी हो जाता है फ्रेंड्स, क्योंकि हमने बेसन डाला है, तो अच्छे से हम चला देंगे सब्जी को और सब्जी को चलाकर इसको ढककर पका लेंगे। तीन चार मिनट बाद हम सब्जी को खोल कर देख लेंगे और चला भी देंगे थोड़ा सा। सात आठ मिनट में आपकी सब्जी बनकर एकदम तैयार हो जाती है। तो तीन से चार मिनट के बाद आप लोग एक बार सब्जी को चेक कर लीजिए और उसको चला दीजिए और फिर से ढककर पका लीजिए। देखिए अभी तीन चार मिनट हुए हैं तो सब्जी अभी हमारी पकी नहीं है। देखिए आलू काफ़ी टाइट लग रहा है ना, तो सब्जी को हम फिर से ढककर पका देंगे। चलिए सब्जी को हमने यहाँ पर अच्छे से चला दिया है। अब हम इसको फिर से ढकेंगे और इसको दो से तीन मिनट फिर पका लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर दो तीन मिनट और हो गया है पकते पकते, तो सब्जी को चलिए फिर से चेक कर लेते हैं।
सब्जी हमारे यहाँ पर लगभग पक चुकी है तो इसमें हम डाल देंगे आखिरी में आधा छोटा चम्मच गरम मसाला। सब्जी देखने में काफ़ी टेस्टी लग रही है और देखिए सब्जी हमारी पक गई तो इसमें हम लास्ट में डाल देंगे धनिया की पत्ती और गैस को बंद कर देंगे और सब्जी को ट्रांसफ़र कर लेंगे एक बोल में। तो लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी bina lahasun pyaj के आपकी सब्जी एकदम बनकर तैयार है। इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि इसमें बेसन डाला है ना तो इसकी वजह से सब्जी बहुत ही अच्छी लगती है। तो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। इस सब्जी को ज़रूर ट्राई कीजिए।